Hello friends, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज का वीडियो बहुत ही खास होने वाला है। ये वीडियो उनके लिए खास है जिन स्टूडेंट को logic लगाने में प्रॉब्लम होता है, कैसे क्वेश्चन में logic लगाएंगे, कैसे हम अपना logic को डेवलप करेंगे, तो उन स्टूडेंट के लिए आज का ये वीडियो है सिर्फ और सिर्फ। तो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में आपको बहुत ही simple tips बताएंगे जिससे कि आप अपना logic को डेवलप कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए हम वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लिख लेते हैं टॉप, आज का जो टॉपिक है tips to improve logic in programming. बहुत ही ज़बरदस्त tips हम बताएंगे जिससे कि आप अपना logic को डेवलप कर सकते हैं। तो चलिए, सबसे फर्स्ट पॉइंट है good knowledge about the programming language. आप जिस programming language पे आप programming कर रहे हैं उस language के बारे में आपको पहले बहुत ही अच्छा नॉलेज होना चाहिए, क्योंकि अगर आपको अगर नॉलेज अगर उस programming के बारे में अगर नहीं होगा, जैसे कि आप सी या सी प्लस प्लस जिसमें भी आप programming कर रहे हैं, अगर आपको उसके बारे में अगर नॉलेज नहीं है तो फिर आप अपना logic को डेवलप नहीं कर सकते हैं। इसलिए सबसे पहले आपको programming language के बारे में अच्छा नॉलेज होना चाहिए। ठीक है दोस्तों, ये हमारा फर्स्ट पॉइंट है। इसलिए अगर आपको अगर programming के बारे में अगर आपको नॉलेज नहीं है तो आप पहले उस नॉलेज को गेन कीजिए, then after question को सॉल्व कीजिए। चलिए हम बात करते हैं, हम नेक्स्ट पॉइंट के बारे में बात करते हैं। तो नेक्स्ट पॉइंट है केयरफुली रीड the question. तो जैसे ही आपको programming के बारे में नॉलेज हो जाएगा तो आपको जो भी क्वेश्चन दिया जाएगा सॉल्व करने के लिए, उसको सबसे पहले क्वेश्चन को आपको ध्यान से पढ़ना है। ठीक है, ये सेकेंड स्टेप है, आपको ध्यान से पहले क्वेश्चन को पढ़ना है और उसको समझना है। चलिए हम फिर नेक्स्ट स्टेप के बारे में बात करते हैं।
तो थर्ड स्टेप है try to understand the question what is mean to say. तो फर्स्ट स्टेप आपको समझ आ गया कि सबसे पहले आपको programming के बारे में नॉलेज रख, रखना होगा। सेकंड है क्वेश्चन को आपको ध्यान से पढ़ना होगा, और थर्ड है आपको क्वेश्चन को ढंग से समझना होगा। क्वेश्चन क्या कह रहा है उसको आपको पहले समझना होगा। ये हमारा थर्ड स्टेप है, क्योंकि जब तक आप क्वेश्चन को नहीं समझिएगा तब तक आप अपना logic नहीं लगा सकते हैं, इसलिए आपको क्वेश्चन को ढंग से समझना होगा। ये था थर्ड पॉइंट। नेक्स्ट पॉइंट है think deeply about that question. जो भी आपको क्वेश्चन दिया जाएगा उसको उस क्वेश्चन के विषय में आपको गहराई से सोचना पड़ेगा कि क्या logic है, क्या इसमें हम logic लगा सकते हैं, उसके विषय में आपको गहराई से सोचना पड़ेगा। ठीक है, जब तक आप सोचिएगा नहीं तब तक आपका logic डेवलप नहीं होगा। अब ये लास्ट पॉइंट है, जैसे ही आप क्वेश्चन को डीपली सोचते हैं, उस क्वेश्चन के विषय में आप उस डीपली सोचते हैं, तो उसके बाद आपको उस क्वेश्चन से रिलेटेड आपको logic लगाना है कि हम कैसे, क्वेश्चन क्या कर रहा है उसके अकॉर्डिंग आपको logic लगाना है, खुद का logic लगाना है। सबसे पहले आपको इंटरनेट या कोई भी चीज़ से आपको हेल्प नहीं लेना है, किसी भी रेफरेंस से आपको हेल्प नहीं लेना है, पहले आपको खुद का logic लगाना है। अगर आप खुद का logic नहीं लगाते हैं तो फिर इससे आपको आपका जो प्रॉब्लम है वो क्लियर नहीं होगा। ठीक है दोस्तों, तो ये था हमारा फाइव स्टेप जिससे कि आप अपना logic को डेवलप कर सकते हैं, programming को ठीक से आप कर सकते हैं, programming को आप अच्छे से कर सकते हैं। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। I think आपको ये समझ में आ गया होगा क्या क्या स्टेप है। तो आप इस पांचों स्टेप को फॉलो कीजिए और अपना logic को डेवलप कीजिए। Thank you for watching this video and never forget to subscribe.